दोस्तों, सतासी हज़ार दो सौ पचास रुपये अगर आप निवेश करते हैं और इस पर थोड़ा सा रिस्क लेते हैं तो इस पैसे से आप छियानवे लाख रुपए का फंड बना सकते हैं। लेकिन अगर आपको रिस्क नहीं लेना है, इस छियानवे लाख रुपए के फंड को बनाने में आपको लमसम बैंक एफडी में कम से कम 20-25 लाख रुपए से ज़्यादा का निवेश करना होगा और वो भी एक लंबे टाइम तक निवेश करके रखना होगा। लेकिन अगर आप कम पैसे यानी सिर्फ सतासी हज़ार दो सौ पचास रुपये का निवेश करके छोड़ देते हैं तो एक कम टाइम के अंदर आप छियानवे लाख रुपए का फंड बना सकते हैं। तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल invest adda में। जब निवेश करने की बात आती है तो लोग अलग-अलग ऑप्शन की तलाश में रहते हैं। जो सुरक्षित निवेश के लिहाज से निवेश करना चाहते हैं वो बैंक एफडी की तरफ रुख करते हैं, लेकिन वहाँ पर ब्याज दर सात परसेंट तक आपको मिल सकती है। या फिर अगर आप इससे थोड़ा ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं तो ज़्यादातर लोग रियल एस्टेट या फिर गोल्ड में निवेश करते हैं, लेकिन वहाँ पर भी आपको बहुत सारे पैसे निवेश करने की ज़रूरत होती है। अगर आप कम पैसे निवेश करना चाहते हैं और अपने किसी गोल को पूरा करना चाहते हैं तो उसके लिए दोस्तों Mutual Funds plan काफ़ी अच्छे रहते हैं। पिछले दस साल में Mutual Funds के अंदर जो निवेश है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है। उसकी वजह यह है कि यहाँ पर जो रिटर्न है पिछले दस साल में वो काफ़ी शानदार मिला है। इस दस साल के पीरियड में लॉकडाउन का पीरियड भी आया था जब स्टॉक मार्केट क्रैश हुए थे, लेकिन उसके बावजूद ज़्यादातर बेहतरीन क्वालिटी के Mutual Fund का जो रिटर्न है वो कंपाउंड पंद्रह सोलह परसेंट या सत्रह परसेंट से ज़्यादा है। कुछ फंड तो ऐसे हैं जिनका रिटर्न पच्चीस परसेंट के आसपास भी आपको मिल जाएगा देखने के लिए। लेकिन अगर आप कम पैसे निवेश करके बड़ा फंड बनाना चाहते हैं तो इस वक्त Mutual Funds के अंदर कुछ plan ऐसे मौजूद हैं जहां पर आप कम पैसे निवेश करके भी अपने किसी गोल को पूरा कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम चेक करेंगे इस plan के बारे में और देखेंगे कि सतासी हज़ार दो सौ पचास रुपये कितने टाइम के अंदर आप निवेश करके छियानवे लाख रुपए का फंड बना सकते हैं। और दोस्तों ये फंड है जिसकी हम बात कर रहे हैं P G I M mid cap fund. और दोस्तों ये मिड कैप कैटेगरी का फंड है, यानी कि यहाँ पर जो भी पैसा है वो निवेश किया गया है स्टॉक मार्केट के अंदर जो मिड कैप कैटेगरी के स्टॉक हैं उनके अंदर। लेकिन यहाँ पर पैसा किसी एक स्टॉक के अंदर या फिर एक सेक्टर के अंदर निवेश नहीं किया गया है, बल्कि आपके पैसे को अलग-अलग सेक्टर के अंदर और अलग-अलग कैटेगरी के अंदर डिवर्सिफाई किया गया है। इससे क्या है कि यहाँ पर आपके पैसे पर रिस्क कम हो गया है और रिटर्न कंपाउंड आपको काफ़ी अच्छा मिला है। आप देख सकते हैं ऑल टाइम का जो रिटर्न है वो साढ़े अट्ठारह परसेंट के आसपास है और ये कंपाउंड रिटर्न है। जबकि पिछले पाँच साल में बात कर लें हम तब भी रिटर्न शानदार पच्चीस परसेंट से ज़्यादा है। तीन साल का रिटर्न उनतीस परसेंट के आसपास, जबकि एक साल में रिटर्न सवा सात परसेंट के आसपास है, जबकि एक महीने में रिटर्न है माइनस सवा तीन परसेंट का, क्योंकि स्टॉक मार्केट के अंदर पिछले एक महीने के अंदर करेक्शन देखने के लिए मिला है। लेकिन अगर हम दोस्तों लॉन्ग टाइम की बात करते हैं तो आप देखेंगे पिछले दस साल या पाँच साल में जो रिटर्न है वो काफ़ी शानदार मिला है। यहाँ पर शॉर्ट टर्म के अंदर करेक्शन ज़रूर आए हैं, लेकिन ओवरऑल अगर आप लॉन्ग टाइम की बात करें तो रिटर्न यहाँ पर काफ़ी अच्छा मिला है। यही वजह है कि Mutual Funds के अंदर अगर आप निवेश कर रहे हैं तो कम पैसे से एक कंपाउंड रिटर्न से आप एक बड़ा फंड आसानी से बना लेते हैं। यहाँ पर पहले हम बात करते हैं कैलकुलेशन की कि अगर आप एक बार निवेश करते हैं सतासी हज़ार दो सौ पचास रुपये का और इसे निवेश करके भूल जाते हैं तो कितने टाइम के अंदर आपको ये छियानवे लाख रुपए का फंड मिल सकता है। कैलकुलेशन कर लेते हैं, उसके बाद आगे इस फंड की कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स की बात करेंगे जो आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है जानना। तो दोस्तों ये है कैलकुलेटर लमसम। यहाँ पर सतासी हज़ार दो सौ पचास रुपये का ही आपको निवेश करना है। रिटर्न हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं सत्रह परसेंट का, जबकि ऑल टाइम का रिटर्न इस फंड का अट्ठारह परसेंट से ज़्यादा है। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सिर्फ कितने पाँच साल के टाइम पीरियड की। पाँच साल में अगर आप इस पैसे को ही निवेश करके रखते हैं तो इस पर एक लाख चार हज़ार इकतालीस रुपये का आपको रिटर्न मिल जाएगा और सतासी हज़ार दो सौ पचास रुपये की वैल्यू लगभग एक लाख इक्यानवे हज़ार दो सौ उन्नीस रुपये की हो जाएगी, जबकि दस साल में आपको यहाँ पर तीन लाख बत्तीस हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये का रिटर्न मिल जाएगा और सतासी हज़ार दो सौ पचास रुपये की वैल्यू चार लाख उन्नीस हज़ार तीन सौ छियानवे रुपये की होगी। जबकि दोस्तों अगर आप पंद्रह साल के लिए पैसे को निवेश करते हैं तो इसमें आठ लाख बत्तीस हज़ार दो सौ तिरपन रुपये का आपको रिटर्न मिल जाएगा और सतासी हज़ार दो सौ पचास रुपये की वैल्यू नौ लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ तीन रुपये की हो जाएगी। जबकि बीस साल में दोस्तों सतासी हज़ार दो सौ पचास रुपये पर आपको उन्नीस लाख अट्ठाईस हज़ार सात सौ चौदह रुपये का रिटर्न मिलेगा। कुल मिलाकर आपके पास बीस लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये का फंड होगा, जबकि पच्चीस साल में कंपाउंड रिटर्न से आपके पास चवालीस लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ पचानवे रुपये का फंड होगा और रिटर्न इसमें तैंतालीस लाख बत्तीस हज़ार छः सौ पैंतालीस रुपये का मिल जाएगा। जबकि तीस साल में यहाँ पर आप सतासी हज़ार दो सौ पचास रुपये का निवेश करके छियानवे लाख तीन हज़ार एक सौ इकतालीस रुपये का फंड बना सकते हैं और इसमें टोटल आपके पास लगभग छियानवे लाख नब्बे हज़ार तीन सौ इक्यानवे रुपये का फंड होगा। ये बात हुई कैलकुलेशन की। अगर हम यहाँ पर इस फंड की बात करते हैं तो दोस्तों इसके एनएवी नेट एसेट वैल्यू का जो प्राइस है वो है fifty three rupees fifty one पैसे का। अब आप ये सोचेंगे कि ये प्राइस क्या है। इस प्राइस की दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंस है, क्योंकि यहाँ पर आप लमसम जो भी पैसा निवेश करेंगे और उस डेट को जो भी एनएवी का प्राइस होगा उसके हिसाब से ही आपको यूनिट मिलती है। फंड की अगर रेटिंग की बात करें वो भी शानदार फोर है, जबकि फंड साइज की बात करें तो नौ हज़ार तीन सौ बयालीस करोड़ रुपए लोगों ने इस plan में निवेश किए हैं। लेकिन अगर आप लमसम सतासी हज़ार रुपये भी निवेश नहीं कर सकते हैं तो आप मंथली बेसिस पर हज़ार रुपये एस I P से भी निवेश स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं हम होल्डिंग की, और दोस्तों यहाँ पर जो पैसा है वो निवेश किया गया है 69 कंपनीज के अंदर, और जिसमें सबसे ज़्यादा पैसा चोलामंडलम इन्वेस्टमेंट कंपनी के अंदर लगभग तीन परसेंट। इसके अलावा tube investment, the Ponex mill, Max health care, Timken India, Indraprastha gas, H D F C bank, Abbott, यानी दोस्तों कुल मिलाकर ऐसे स्टॉकों में पैसे को निवेश किया गया है मिड कैप कैटेगरी में, जहां पर आपको ग्रोथ काफ़ी अच्छी मिल सकती है। जैसे हमने आपको बताया था स्टार्टिंग में, Mutual Funds का पैसा अलग-अलग कैटेगरी में डिवर्सिफाई किया जाता है। यहाँ पर फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर सबसे ज़्यादा 19%, इसके अलावा automobile sector, health care, chemical sector, capital goods, technology, consumer staple, construction, services, यानी यहाँ पर अलग-अलग परसेंटेज के हिसाब से अलग-अलग सेक्टर के अंदर पैसे को निवेश किया गया है। यहाँ पर दोस्तों अगर बात करते हैं फंड के एक्सपेंस रेशियो यानी कि खर्चे की, तो ये भी कम है 0.41% का, यानी कि एक्सपेंस रेशियो जो भी होगा और जो आप पैसा लमसम निवेश करेंगे उसमें से एक्सपेंस रेशियो काट कर ही आपको यूनिट लॉट की जाती है करंट एनएवी के प्राइस से, यानी नेट एसेट वैल्यू के प्राइस से। एग्जिट लोड की बात करें तो 90 दिन से पहले अगर आप पैसा निकालते हैं तो 0.50% एग्जिट लोड टैक्स देना होता है। यहाँ पर बात करते हैं एलटीसीजी की, तो 10% का होता है ये, 1 लाख रुपए से ज़्यादा अगर आपको प्रॉफिट होता है एक साल के बाद तब, लेकिन एक साल से पहले अगर आप पैसे को निकालते हैं तो रिटर्न पर आपको 15% का टैक्स देना होता है। यहाँ पर दोस्तों फंड मैनेजमेंट टीम की बात कर लेते हैं तो इस टीम में पुनीत 2022 से, विनय 2023 और आनंदा 2023 से इस फंड को मैनेज कर रहे हैं। अगर हम दोस्तों म्यूचुअल फंड हाउस की बात करते हैं, PGIM India mutual fund house की, तो रैंक इंडिया में 26 नंबर पर आती है एसेट के हिसाब से, जबकि यहाँ पर फंड हाउस के पास 16,371 करोड़ रुपए का ईओएम है और 2010 में ये फंड हाउस स्टार्ट हुआ था। तो दोस्तों अगर आप लमसम इस फंड में पैसे निवेश करते हैं तो यहाँ से आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं। शॉर्ट टाइम के अंदर Mutual Funds में करेक्शन आते रहते हैं, लेकिन अगर हम ओवरऑल लॉन्ग टाइम की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको जो प्रॉफिट है वो काफ़ी अच्छा मिल जाता है। अगर आप भी अपने पैसे पर रिस्क ले सकते हैं तो थोड़े बहुत पैसे निवेश करके आप एक शानदार फंड आसानी से बना सकते हैं। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।